एक वक्त था जब सीजी Binance ने ट्वीट किया था और एफटीएक्स को लैब कर गया था और उसमें bitcoin की प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिरी थी। अब SEC Security Exchange Commission US ने तेरह तरह की एलिगेशन जो है Binance के ऊपर लगाई हैं और bitcoin भी गिरा है और साथ ही में SEC ने बोला है कि Coinbase जो है वो अनरजिस्टर्ड broker है। अब ये क्रिप्टो में क्या हालात चल रहे हैं, क्या होने वाला है, आज की वीडियो में हम यही कुछ जानेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, this is Tanveer from P4 Provider and welcome back to another video. यहाँ हमने सारी चीज़ें जो है वो लिखी हुई हैं ताकि आप लोगों को बारी बारी हर चीज़ बता सके। तो यहाँ जो है वो SEC जो कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन है यूएस से, उन्होंने जो है वो Binance US, Binance dot com जो है वो ग्लोबल वर्क करती है ग्लोबली, और Binance यूएस जो है वो सिर्फ यूएस के जो सिटीजन है उनके लिए है वो। तो जो Binance यूएस है उसके ऊपर जो है वो तेरह तरह के इल्ज़ामात लगे हैं कि इसमें जो है वो ये ये काम जो है वो Binance जो है वो कर रही है और सीजी जो है वो ये काम कर रहा है। तो उसके रिस्पॉन्स में भी फ़ौरन से जो है वो Binance ने एक आर्टिकल भी लिखा और रिप्लाई भी दिया था, तो हम उसको भी हम जो है वो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ सबसे पहले बात करते हैं कि इल्ज़ामात कौन कौन से लगाए हैं। जो सबसे बड़ा इल्ज़ाम लगाया गया वो ये है कि Binance जो है वो यूज़र्स का जो फंड्स हैं इन्वेस्टर्स के उनको मिस यूज़ कर रहा है और अपने एक अलग प्रोजेक्ट के लिए जो है वो इसको यूज़ किया जा रहा है। जबकि इसके रिस्पॉन्स के ऊपर यहाँ आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रहा होगा कि Binance ने बताया है कि ऐसे जितने भी एलिगेशन ये लगा रहे हैं वो सरासर इल्ज़ाम है, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है कि वो यूज़र्स का जो फंड है वो अपने किसी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करते और ना ही एक ऐसा कोई उनका लेना देना है इन मामलात के अंदर। और आज Coinbase को अनरजिस्टर्ड broker कह दिया है और जिसकी वजह से 15 टू 70 परसेंट Coinbase का जो स्टॉक है वो गिर गया है और साथ में कोई 9 से 10 ऐसे कॉइन्स जो हैं उनको भी एज अ सिक्योरिटी जो है वो बता दिया गया है और जिसकी वजह से उनकी प्राइसेस भी गिर गई हैं, जिसमें मैं जो मोस्ट पॉपुलर कॉइन है वो Solana, Cardano, Matic, File, Sandbox, Axie Infinity वाला जो ए एक्स टोकन है वो, Chiliz, C H Z, Flow, I C P, Near, V G X, Dash और नेक्सो टोकन जो इसमें शामिल हैं, इनको भी एज अ सिक्योरिटी जो है वो ले लिया गया और इसको भी जो है वो इसके ऊपर भी एलिगेशन जो है उनके ऊपर लगा दी गई हैं कि ये जो है वो एज अ सिक्योरिटी वर्क कर रही हैं जो कि उनके रूल्स के ख़िलाफ़ है। तो SEC ने जो है इन कॉइन्स के ऊपर भी वर्क कर दिया। यहाँ अब इसकी अगर मैंने जो तजज़िया निकाला है वो ये है कि चाइना ने रिसेंटली अपने यूज़र्स को जो अपनी उनकी एक्सचेंजेस हैं उन पर अलाउ किया था कि जो यूज़र्स हैं वो इन कॉइन्स के ऊपर जो है वो ट्रेड कर सकते हैं। यानी कि रिसेंटली जो है वो चाइना ने जिन कॉइन्स की अडॉप्शन की थी, अमेरिका ने उन्हीं कॉइन्स को टारगेट करते हुए आ, उनको जो है वो एज अ सिक्योरिटी उनके ऊपर जो है वो उनको यूज़ किया है। ठीक है, तो यहाँ आप लोगों का क्या तजज़िया आप लोग भी शेयर कर सकते हो कि आया ये यूएस चाइना की वार है या SEC और क्रिप्टो की वार है, इसमें क्या सीन जो है वो होने वाला है। कल जब SEC ने Binance के ऊपर ये 13 एलिगेशंस लगाए थे तो हम सभी ने देखा कि bitcoin के अंदर बहुत ज़्यादा ड्रॉप देखने को मिला और बहुत ज़्यादा लोग जो है वो लिक्विडेट भी हुए हैं इस कंडीशन के अंदर। तो यहाँ जो है वो Binance का इमीडिएट रिस्पॉन्स भी फिर आया था SEC को कि ऐसे मामला जो है कुछ नहीं, और एक एक पॉइंट का थर्टीन एलिगेशन थी तो उन सभी को जो उन्होंने डिफेंड किया और उसके ऊपर रिप्लाई भी किया।
और सीजी ने भी ये रिस्पॉन्स दिया कि हम तैयार हैं और साथ में और कम्युनिटी को भी बोला कि हम सभी को जो है वो इसमें इकट्ठा होने की ज़रूरत है ताकि हम इसको जो है वो आगे लेकर चल सकें, क्योंकि यही फ्यूचर है और इसको आगे लेकर चलना है। तो यहाँ आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये SEC वर्सेस क्रिप्टो है या यूएस वर्सेस चाइना है, क्या सीन बन रहा है इसको भी आप देख सकते हैं। और Binance का इमीडिएट रिप्लाई जब आया तो काफ़ी लोग जो है वो इस पर सपोर्ट करने लगे, Binance को भी कर रहे थे और सीजी को भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रही थी। और जब भी कोई ऐसी न्यूज़ आती है जिसमें एक्सचेंज के वक्त को लेकर जो है वो इतनी ज़्यादा एलिगेशंस या इस तरह की कोई भी न्यूज़ इशू होती है तो फ़ौरन से उस एक्सचेंज से फंड्स निकलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन Binance एक्सचेंज के ऊपर फंड जो है वो जैसे नॉर्मल विड्रॉल होते हैं उतने ही विड्रॉल हुए हैं, लेकिन एक चीज़ देखने को मिली है कि यहाँ डिपॉजिट जो है वो कल से बहुत ज़्यादा Binance के ऊपर होने लग पड़े हैं, यानी कि लोग जो है वो ट्रस्ट कर रहे हैं Binance के ऊपर। Binance का इनफ्लो बढ़ चुका है और आउटफ्लो जो है वो कम हो चुका है। इट्स मीन के people trust is more on Binance exchange. अब हालात क्योंकि बहुत टाइट चल रहे हैं, Binance के ऊपर भी एलिगेशंस हैं, Coinbase के ऊपर भी एलिगेशंस हैं, कल को कोई तीसरी एक्सचेंज आ जाएगी उसके ऊपर भी एलिगेशन लग जाएंगे जिनके ऊपर आप ट्रेड कर रहे हैं। तो अब आप लोगों ने क्या करना है, देखें Binance जो है वो सेंट्रलाइज एक्सचेंज है, हमें सब सबको पता है। तो आप लोग क्या कर सकते हो कि आप जो है वो ट्रस्ट वॉलेट में रख लो, मेटामास्क में रख लो, किसी हार्डवेयर वॉलेट में रख लो, अपने फंड जो लॉन्गर टर्म के लिए आप होल्ड कर रहे हो उनको आप सेंट्रलाइज एक्सचेंज से ट्रस्ट वॉलेट में शिफ्ट कर लो, जिसमें आप जो है वो बाद में निकाल भी सको। और जिसमें आप डेली ट्रेड करते हो, जिसमें आप फ्यूचर ट्रेडिंग कर रहे हो या spot trading daily buy sell करते हो या वीकली बाय सेल करते हो, तो आप जो है वो एक्सचेंज पर रख सकते हो और उतने ही रखिएगा जिनको आप अफोर्ड कर सकते हैं कि अगर वो लूज़ हो भी जाएँ तो आपको कोई किसी किस्म की भी टेंशन ना हो। और लास्ट में बात करेंगे Coinbase के बारे में। Coinbase को SEC ने अनरजिस्टर्ड broker जो है वो करार दे दिया और कह रहे हैं कि ये 2019 से अनरजिस्टर्ड है और वहां से ऐसे ही वर्किंग कर रही है। लेकिन 2021 के अंदर, 2021 के अंदर जो है वो Coinbase जो है वो पब्लिक हो चुका था। उन्होंने जो है वो अपना स्टॉक जो नस्दक के अंदर लिस्ट किया था। नस्दक जो है वो एक स्टॉक एक्सचेंज है, तो वहां पर इनका जो स्टॉक है कॉइन के नाम से वो लिस्टेड था और वहां पर वो प्रॉपर जो है वो रजिस्टर्ड broker होने के बाद जो है वर्किंग वगैरह कर रहे थे। अब ये सोचने वाली बात है कि पहले इसको रजिस्टर्ड broker कहा जाता है और इसकी पब्लिक ऑफरिंग होती है और उसके बाद जो है उसको अनरजिस्टर्ड broker आज के दिन में बोल दिया जाता है। इसमें क्या सच है क्या झूठ है ये इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने का मौका मिलेगा। बाकी अगर आप क्रिप्टो ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं या टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आप Binance का कोर्स करना चाहते हैं, मैंने तीन घंटे बीस मिनट की वीडियो बनाई है, अगर आप Binance का कोर्स करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिलेगा, उसको आप देख लेंगे तो आपको दस तरह के मेथड बल्कि उससे भी ज़्यादा मेथड्स आपको देखने को मिलेंगे कि जिनसे आप क्रिप्टो के अंदर प्रॉफिट बना सकते हो, पैसा बना सकते हो। और कुछ ऐसे मेथड हैं जिसमें पैसे की ज़रूरत भी नहीं है, फ्री में आप अर्निंग कर सकते हैं। तो देखना मत भूलिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मज़ीद इस तरह वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दूसरे के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं स्टूडियो में, अल्लाह हाफिज़।